हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आशा करती हूँ आप अच्छे, स्वस्थ, प्रसन्न होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज हम बनाने वाले हैं एक अलग सी अनोखी तरह की सब्ज़ी। सब्ज़ी तो आप पहचान गए होंगे कि क्या बना रही हूँ, लेकिन इसको बनाने का जो स्टाइल है ना, थोड़ा सा मेरा अलग है। ये भिंडी है, इसको कॉमन सब्ज़ी कहा जाता है। जनरली इसको सब लोग बनाते हैं और बरसात में ये सब्ज़ी ज़्यादा पाई जाती है हमारे उत्तराखंड में। आज मैंने दूध वाली सी ये फ्रेश सब्ज़ी मंगाई है भिंडी की घर से। मैंने धो ली है अच्छी तरह से। दो मैंने मीडियम साइज़ के आलू छील लिए हैं और इसको भी हम इसके साथ मिक्स करेंगे, काटेंगे। आलू के हम एक पतले पतले से स्लाइस से बनाएँगे। साथ में मैंने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज। इसको हम काट लेंगे, काट के हम इसको फ्राई करेंगे। आज मैं सारी चीज़ें फ्राई करके आपको दिखाऊँगी। दो मैंने मैगी मसाला के पैकेट लिए हैं। बाकी कलर के लिए हम इसमें कश्मीरी मिर्च का इस्तेमाल करेंगे और कुछ भी हम इसमें मसाला नहीं डालेंगे। पहले मैंने भिंडी धो ली है, जो इसको हम अच्छी तरह से साफ़ करके कपड़े से पोंछ लेंगे, क्योंकि भिंडी गीली हो जाती है, आपको पता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने जो आलू लिए थे, इसको हम भून लेंगे अच्छी तरह से। आलू के मैंने छोटे छोटे स्लाइस कर लिए थे पतले पतले इस तरह के ये। तो इसको हम भून लेंगे अच्छी तरह से। इतना नहीं भूनेंगे कि हार्ड हो जाए, इतना भूनेंगे कि भिंडी में ये अच्छी तरह से गल जाए, क्योंकि आलू हार्ड होता है, भिंडी जब जनरली डालते ही एकदम सॉफ्ट हो जाती है। ये मैंने इस तरह से रोस्ट कर लिए हैं, आप देख सकते हैं, ना इसमें तेल पिया है ना कुछ, एकदम अच्छी छान के मैंने कपड़े वो तेल सारा निकाल दिया था और बिल्कुल थोड़ी देर मैंने अलग से हटा दिए थे। ये साथ में मैंने ये प्याज भून लिया है। प्याज को हम इसमें अच्छी तरह से पीसेंगे क्योंकि यही हमारे भिंडी में मसाला कमाल करने वाला है। ये मैंने प्याज पीस लिया है, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं किया है, इतना किया है कि इसका टेस्ट आए एक अच्छा सा। भिंडी मैंने ऐसे काटी है, जनरली भिंडी में कीड़े होने का डर रहता है तो मैंने भिंडी दो पीस में काटी है। आप चाहें तो अगर आपके यहाँ अच्छी भिंडी मिलती है तो साबुत भी बना सकते हैं। तो भिंडी मैंने ऐसे हम इसको भिंडी को फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा डार्क फ्राई नहीं करेंगे, हल्की करेंगे ताकि भिंडी चिपचिपी भी ना हो और खाने में भी बहुत लाजवाब हो। इस तरह से मैंने भिंडी फ्राई की है, आप देख सकते हैं। तो मैंने आलू भी फ्राई कर लिया, प्याज भी, भिंडी भी। अब जो प्याज भुना हुआ था उसका मैंने ऐसा बैटर बना लिया है। साथ में मैंने टमाटर हो रहे हैं बहुत महँगे, तो मैंने लिया है केचप, सॉस और शेजवान चटनी। इसका साथ मैं आज भिंडी बनाने वाली हूँ। अगर आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक अलग से तरह से मैं आज सब्ज़ी बना रही हूँ भिंडी की। भिंडी की सब्ज़ी जनरली सभी बनाते हैं, पर मेरा तरीका थोड़ा सा हटके है, ऐसी हमें सीखने को मिलता है। तो आप ट्राई कर सकते हैं एक बार। एक बार आप बनाएँगे ना तो वाकई आप कहेंगे कि ये थोड़ा सा अलग सी रेसिपी है और इसका टेस्ट भी बहुत निराला है। साथ में अभी जार में थोड़ा सा बचा हुआ है प्याज, हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पानी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। जो जार में प्याज का पेस्ट बचा हुआ है उसमें हम थोड़ा सा इसको डाल के अच्छी तरह से जार को ये थोड़ा सा बचा इसको धो लेंगे, इसमें डाल लिया मैंने ये। बस यही हम पानी का इस्तेमाल करेंगे इसमें। बाकी आपको पता है भिंडी चिपचिपी होती है और पानी से तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। तो बिना पानी डाले या बिना कुछ ऐसे गीला मसाला करे हम भिंडी बनाएँगे। यही इसका मसाला है। मैंने हींग डाली एक चुटकी, दो चम्मच मैंने चाय की चम्मच से देसी घी डाला है। साथ में मैंने ये सारा मसाला इसमें डाल दिया है जो पीसा था अभी, और जो भुना हुआ हमारा भिंडी है, आलू है, प्याज का बैटर तो मैंने इसमें डाल दिया, सब भुना हुआ है। तो इस सब्ज़ी को बनाने में आपको दो मिनट भी नहीं लगने वाले हैं बाद में। शुरू में तो आपको जब इसको भूनना है थोड़ा सा मेहनत है, लेकिन बाद में आपको इसमें बिल्कुल समय नहीं लगने वाला है। भून, इसको हम अच्छी तरह से थोड़ा सा प्याज और मसालों को हम भून लेंगे ताकि जो केचप है और चिली सॉस है, सेजवान चटनी है ना, उसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा हो जाए इसमें, नहीं तो हल्का सा सेजवान चटनी से तीखापन का महक आती है। टमाटर की बचत भी हो रही है, बिना टमाटर के केचप से और सेजवान चटनी से ये भिंडी कुछ निराली सी बनने वाली है। अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, साथ में अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं खाना बनाने में तो। मेरे बच्चे जनरली आलू भिंडी की सब्ज़ी मैं बनाती हूँ तो नहीं खाते हैं और इस तरह से मैं भिंडी बनाती हूँ हल्की सी थोड़ा सा ज़्यादा बहुत सूखी भी नहीं, बहुत गीली भी नहीं, इसमें ये मसाला की क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो ये बड़ा अच्छा टेस्ट देती है। तो इस तरह की भिंडी को बच्चे खा लेते हैं और अगर मैं सिंपल भिंडी बनाती हूँ तो वो कहते हैं हमें भिंडी खानी ही नहीं है। आप भी एक बार इस तरह से ट्राई कर सकते हैं <laughs> अपने बच्चों के लिए, अपने हस्बैंड के लिए या किसी के लिए भी। ये जो आलू फ्राई किए थे, अब सबसे पहले हम इस आलू को इसमें डाल देंगे। तेल इसमें बिल्कुल नहीं है। देखिए मैंने अच्छी तरह से छन्नी में बहुत देर छान लिए थे ताकि इसमें जो आलू में ऑयल होता है वो निकल जाए और प्याज में जो ऑयल था वो भी मैंने बिल्कुल हटा दिया था, तो तेल इसमें बिल्कुल नहीं है। और मैंने चाय की चम्मच से दो चम्मच मैंने इसमें देसी घी डाला है क्योंकि इसका फ्लेवर जो होता है ना भिंडी का, वो मैंने तलने को तो ये रिफाइंड में तले हैं और बनाने के लिए मैं इसमें देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। देसी घी से इसका टेस्ट बहुत औसम आता है। सब्जी की क्वांटिटी बहुत कम है, आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं बनाई है मैंने। दो छोटे ऐसे आलू लिए हैं, थोड़ा सा आधा किलो भिंडी लिए जिसमें से पाव भर तो कूड़ा ही होगा, पाव भर भिंडी निकली होगी। साथ में मैंने थोड़ा सा प्याज से इसका बैटर ज़्यादा बन गया है। ये भिंडी मैंने जो फ्राई की थी इसको भी हम इसके साथ अब डाल देंगे। आलू मैंने पहले डाल दिए थे, दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जितना हमारी मेहनत है ना भिंडी काटने, भूनने, मसाला बनाने तक है, उसके बाद इसमें लगभग दो मिनट लगते हैं क्योंकि ऑलरेडी सब कुछ भुना हुआ होता है तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकाने में। देखिए कितना खूबसूरत सा इसने कलर दिया हुआ है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ इसको वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। अगर कोई नए साथ व्यूअर जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन ज़रूर करें और बेल आइकन ऑल पर रखें ताकि जो भी वीडियो मैं पोस्ट करती हूँ ना उसको उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और पुराने व्यूअर जो भी जो देखते हैं प्लीज़ कमेंट करें ताकि आपका कमेंट रिटर्न हो सके और मुझे पता चले कि मेरे कितने फ्रेंड मेरे साथ जुड़े हैं या मेरी रेसिपी या वीडियो पसंद करते हैं। तो कमेंट की आशा रख सकती हूँ आपसे। ये देखिए बिल्कुल एकदम कुरकुरी हो रही है, चिपक नहीं रही है बिल्कुल, लेकिन हो रही है मसालेदार। आपने नोटिस किया होगा मिर्च मैंने इसमें बिल्कुल नहीं डाली है क्योंकि बच्चे मिर्च नहीं खाते हैं। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं काट के ऊपर से, और आप चाहें तो उसको खाएँ, नहीं तो हटा सकते हैं। वैसे मिर्ची वाली भिंडी अच्छी नहीं होती है, बिना मिर्ची की आप एक बार इसमें बना के देखिएगा। एक इसमें और जो मसाला या कह सकते हैं आप कोई ऐसी चीज़ रह गई है जिसमें और डालनी है जिससे इसका टेस्ट और औसम आएगा। इसने इतना सुंदर कलर दे दिया है।
तो वो देखेंगे आप, ऐसे ब्लॉग में बने रहिए और अपने घर में इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आ रही होगी। ये है वो लास्ट इंग्रेडिएंट्स जो इसमें डालना है। मैंने दो चम्मच बड़े चम्मच से घर की मलाई ली है टेबल स्पून से, ताकि जो भिंडी की सब्ज़ी की क्वांटिटी कम है, आप चाहें तो जितनी सब्ज़ी उस हिसाब से मलाई ले सकते हैं। तो मैंने दो बड़ी चम्मच ली है। ये मलाई से इसका टेस्ट ना इतना औसम आता है, अगर एक बार आपने ट्राई की और बनाई तो आप बार बार मैं, मुझे पूरा यकीन है कि आप बार बार इसको बनाएँगे, ट्राई करेंगे। बाकी आपको जो वेजिटेरियन है आपको कुछ खाने की ज़रूरत नहीं है इसके अलावा। इतनी स्वादिष्ट होती है, इसके साथ आप पराठे खा सकते हैं, ब्रेड के सैंडविच में हम इसको भर के लगाते हैं तो चीज़ के साथ आप इसको एक स्लाइस चीज़ डाल के साथ में ये भिंडी थोड़ा सा ठंडी होने के बाद इसको करके फिर रोस्ट ओवन में सेक सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी लाजवाब इसका स्वाद आता है, क्रीमी सा, और इसमें बहुत रोस्टेड आलू पड़े हैं तो उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चावल के साथ आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे सूखे चावल बनाते हैं तो उसके साथ बहुत ही अच्छी लाजवाब होती है खीरे की रायते और इसके साथ। तो मैं ट्राई करती हूँ, आज तो मैंने चावल नहीं खाए हैं, खाली भिंडी के साथ रोटी खाई है। मुझे हल्का सा जुकाम हो रहा है, आवाज़ भी मेरी थोड़ा भारी सी आ सकती है, इसलिए अवॉइड कीजिएगा। <laughs> आप देख सकते हैं जो मैं बोल रही हूँ उससे। तो ये भिंडी बनाने का मेरा मेन उद्देश्य यह था कि मैं अपने लिए तो बना रही थी, मैंने सोचा जो रेसिपी मैं बनाती हूँ ऐसी हम एक दूसरे से शेयर करके सीखते हैं, तो शायद हो सकता है कुछ मैंने यूनिक बनाया हो तो आप लोगों को भी सीखने को मिले, और आप लोग बनाते हैं तो मैं भी कुछ सीखती हूँ उससे। तो कैसी लगी आज की रेसिपी आप ज़रूर बताइएगा। मुझे लगता है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अब हमारी भिंडी अच्छी तरह से पक गई है, भुन गई है, ज़्यादा चिपक भी नहीं रही है। और ये देखिए वहाँ मसाला तो पहले जल गया था, इसलिए जहाँ की किनारे किनारे से आपको दिखा रही हूँ मैं, कहीं भी भिंडी चिपक नहीं रही है, लेकिन हो बहुत लाजवाब रही है। तो चलिए प्लेट लगा के आपको दिखाते हैं। ये देखिए ऐसी बनी है ये भिंडी, इतनी स्वादिष्ट हो रही खाने में, मैं बता नहीं सकती आपको। प्लीज़ तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और कैसा आपको ये वीडियो लगा ये भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और अपना प्यार जैसे मुझे दिया है इसी तरह से देते रहिए। और नई नई रेसिपी मैं आपके लिए लाते रहूँगी, जितना मुझे आता है तो उसको प्यार की उम्मीद आपसे रख सकती हूँ, वो तो फ्री का मिलता है तो आप दे सकते हैं। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आप लोगों के प्यार सपोर्ट के बिना कुछ नहीं है, जितना प्यार सपोर्ट आप देंगे उतनी हमको हमारा हौसला बढ़ेगा। तो आज के लिए इतना ही, अगले ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Bye guys.